Hello everyone, welcome. So आज हम लोग genetics पढ़ेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम पढ़ाया था, स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम कंप्लीट करा था। आज हम Genetics का पूरे चैप्टर का जो भी बेसिक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारे चैप्टर्स की कवर करेंगे। Now what do you mean by genetics? Basically हमको ये देखना है कि genetics के बारे में जब हम पढ़ते हैं, जब हम genetics की बात करते हैं तो genetics है क्या, genetics की बात हम क्यों कर रहे हैं। तो genetic basically is the, is the study of inheritance. Genetic is the study of inheritance, जिसको आप बोल सकते हो कि genetics क्या है, जिसमें आप इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ोगे। अब बात ये आ जाती है कि मैम इनहेरिटेंस मतलब क्या होता है। इनहेरिटेंस मतलब होता है कि जो भी कैरेक्टर्स पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर हो रहे हैं। अगर आपने रिप्रोडक्शन का लेक्चर नहीं देखा है, स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम का लेक्चर नहीं देखा है, तो आप ये लेक्चर्स को देख के आओ पहले, उसके बाद आप genetics पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ में आएगा, क्योंकि क्रोमोसोम वगैरह का जो स्ट्रक्चर है वो पढ़ने से पहले ही, genetics पढ़ने से पहले उसको पढ़ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली जेनेटिक एक ऐसी स्टडी है जिसमें हम इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ रहे हैं। अब इनहेरिटेंस क्या होता है? इनहेरिटेंस का मतलब है कि जैसे सपोज करो कि हमारे पेरेंट्स से कुछ कैरेक्टर्स हम में आ रहे हैं, तो वो किस तरह से हम में आ रहे हैं। The transfer of characters from one organism to the another is basically called as inheritance, and in genetics we will study about the inheritance. तो हम इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ेंगे, हेरिडिटी के बारे में पढ़ेंगे, जेनेटिक मटेरियल जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं क्रोमोसोम में डीएनए होता है। तो आज ये जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। Genetics में दो चीजें आती हैं कि genetics अगर हम पढ़ रहे हैं तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात आती है। क्यों आती है? क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हमको वेरिएशन शो करता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक तरफ से आपको वेरिएशंस भी शो करेगा, दूसरी तरफ ये होता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ही जो है ट्रांसफर होते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि ये जो कैरेक्टरिस्टिक ट्रांसफर होने वाला सीक्वेंस चलता है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ही होगा, तभी तो उसमें वेरिएशंस आते हैं। तो अब हम कंटिन्यू करते हैं। देखिए, in studying inheritance a number of terms are used. सबसे पहले हम genetics पढ़ने से पहले कुछ टर्म्स हैं जो बार-बार इस चैप्टर में रिपीट होंगे, उन टर्म्स को हम पहले डिस्कस कर लेंगे जिसकी वजह से आपको कोई दिक्कत ना हो ना। What is the meaning of trait? Trait क्या है या मेंडेलियन ट्रेट क्या है? Trait same as character of an individual whose inheritance is studied. यानी कि ट्रेट क्या है? ट्रेट एक तरह का कैरेक्टर है। कैरेक्टर क्या हो गया? जैसे कि सपोज करो आई कलर, तो आई कलर क्या है? आई कलर एक कैरेक्टर है और उसी को आप क्या बोल रहे हो? आई कलर एक ट्रेट है। लेकिन हर ट्रेट के क्या नाम है, दो, दो एग्जाम्पल्स होते हैं। जैसे कि अगर आप देखो कि आई कलर एक ट्रेट हुआ, एक सिंगल कैरेक्टर है। अब इस सिंगल कैरेक्टर से क्या नाम है, बहुत सारी चीजें हो सकती है, जैसे कि आई कलर ब्लू हो सकता है, ब्लैक हो सकता है, ब्राउन हो सकता है। तो ट्रेट क्या है? ट्रेट बेसिकली कैरेक्टर को शो करेगा। कैसे कैरेक्टर को? जैसे आप कहो कि हाँ हेयर कलर, हेयर का, हेयर का कलर क्या होगा, हेयर का टाइप क्या होगा, स्ट्रेट बाल होंगे कि कर्ली हेयर्स होंगे। तो all these things are character, यानी कि जो आप सिंगल हेडिंग बोल रहे हो, hair colour, hair, hair, hair shape बोल सकते हो, हेयर स्ट्रक्चर बोल सकते हो, या वैरायटी बोल सकते हो, या आई कलर बोल रहे हो, तो this eye colour, hair colour, all these are characters. ये क्या है, कैरेक्टर्स है। अब ये कैरेक्टर्स दो पार्ट्स में डिवाइड है, जैसे कि हेयर कलर में आपका क्या आ गया, ब्लैक ब्राउन यूजुअली जो डोमिनेंट होता है ज्यादातर देखा जाता है। आई कलर में ब्लैक और ब्राउन ज्यादातर देखा जाता है, बाकी कुछ ब्लू और ग्रीन भी होते हैं बट वो बहुत क्या है, रेसेसिव है। नेक्स्ट है, देखो एग्जाम्पल दिया है जैसे कि height of pea plant. Height of pea plant क्या है बेटा, height of pea plant trait है, यानी कि हाइट ऑफ पी प्लांट को आप कह सकते हो कि कैरेक्टर है, कैरेक्टर है हाइट ऑफ पी प्लांट। और टॉलनेस और ड्वार्फनेस क्या है, इसके दो एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशन का मतलब क्या है कि हाइट, हमने एक कैरेक्टर ले लिया भैया कि हाँ हाइट हमारा जो है कैरेक्टर है। अब ये जो हाइट हमारा कैरेक्टर है इसके एक्सप्रेशंस क्या है, यानी कि हाइट अपने आप को किस तरह से एक्सप्रेस करेगा, तो एक टॉलनेस के फॉर्म में और एक ड्वार्फनेस के फॉर्म में। अगर कोई टॉल है तो हम क्या कहेंगे, हाँ ये इसकी हाइट कैसी है, लंबी हाइट है। एक को हम क्या कहेंगे, छोटी हाइट है। ज्यादातर हम क्या यूज करते हैं, लंबी हाइट या छोटी हाइट, मीडियम हाइट के बारे में हम जल्दी बात नहीं करते। तो बेसिकली हाइट एक ऐसा कैरेक्टर है जिसके दो एक्सप्रेशन है, उन एक्सप्रेशन का नाम क्या है, टॉलनेस और ड्वार्फनेस। नेक्स्ट देखोगे आप, ओह नो, नेक्स्ट आप देखोगे gene. Now what is gene? जिसने भी स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम का लेक्चर देखा होगा उसको ये पता होगा कि जीन बेसिकली क्या है, क्रोमोसोम, अ, हमारा किससे बना है, क्रोमोसोम हमारा बना है डीएनए और प्रोटीन से। जीन बेसिकली डीएनए का सेगमेंट है। जीन क्या है, डीएनए का सेगमेंट है जो सीक्वेंस करता है पर्टिकुलर कैरेक्टर के लिए। सपोज करो अगर यही कैरेक्टर हाइट के लिए जाना है तो हाइट को कैरेक्टर को लेके कौन जाएगा, जीन लेके जाएगा। कहाँ प्रेजेंट होगा ये, जीन में प्रेजेंट होगा। अब जीन कहाँ प्रेजेंट होगा, डीएनए के एक सेगमेंट में क्या प्रेजेंट होगा, जीन प्रेजेंट होगा। तो बेसिकली यही बता रहा है जीन और Mendelian factor, the basic unit of inheritance for a given character, यानी कि gene is a basic unit. ये जो हमारा ये जो आप नोट्स देख रहे हो उसे आप डाउनलोड कर सकते हो ऐप में जाकर फर्दर रिवीजन के लिए। तो बोल रहे हैं the basic unit of inheritance for a given character, it is a specific segment of DNA located in the chromosome, it is passed on from parent to the offspring, it was named factor by Mendel. यानी कि here it is saying कि जीन जो है कि स्पेसिफिक सीक्वेंस है। जीन कहाँ प्रेजेंट है, डीएनए के एक सेगमेंट में प्रेजेंट है। जीन क्या है, यूनिट है। कैसी यूनिट है, कैरेक्टर को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में लेके जाने की। क्या ट्रांसफर होता है, जीन ही तो ट्रांसफर होता है ना, डीएनए के हेल्प से क्या जाता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, जीन ट्रांसफर होता है, जीन जाता है। तो यहाँ पे कुछ इसके एग्जाम्पल दिए हैं कि जीन क्या होता है, जीन किसके लिए जाएगा, हाइट के लिए जाएगा, स्किन कलर के लिए जाएगा, आई के लिए जाएगा, और एक्सेट्रा, आई कलर के लिए जाएगा। Now what is hybrid? एक टर्म आता है हाइब्रिड। हाइब्रिड का मतलब क्या होता है? हाइब्रिड का मतलब किसी को पता है? क्रॉसिंग। हाइब्रिड जब भी हम पढ़ते हैं तो हाइब्रिड में क्या आती है? क्रॉसिंग आती है। जैसे कि देखो हाइब्रिड आप कह सकते हो कि मेल के गैमीट्स आई, फीमेल के गैमीट्स आई, दोनों में क्रॉसिंग हुई, मिक्सिंग हुई और उसके बाद एक नया इंडिविजुअल बना। तो ये इंडिविजुअल जो बन रहा है वो कैसा बन रहा है? वो हाइब्रिड बन रहा है। हाइब्रिड क्यों? क्योंकि कुछ मिक्सिंग पेरेंट्स, कुछ मिक्सिंग जो है फादर से आई, कुछ, कुछ मटेरियल जो है मदर से आया। गैमीट्स का क्या हुआ? क्रॉसिंग ओवर, Chromosomes चेंज हुए, क्रॉस करे और इससे क्या हुआ? जेनेटिक मटेरियल को आप कह सकते हो एक्सचेंज हुआ या जेनेटिक मटेरियल में मिक्सिंग हुई और उससे एक नया इंडिविजुअल तैयार हुआ। तो बेसिकली दिस इज हाइब्रिड। लेकिन हाइब्रिड टर्म को हम बेसिकली एसेक्सुअल या प्लांट के केसेस में ज्यादा यूज करते हैं। तो अगर आपसे पूछ रहा है what is the meaning of hybrid, ये जो, ये जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है ना, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर आप ये ये समझ लोगे तो आप कहीं भी जब चैप्टर पढ़ रहे होगे तो आपके मन में आया ट्रेट, तो आपको नहीं पता ट्रेट क्या है, लेकिन यहाँ से आपको पता चल गया। अगर आप ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स, डिफिकल्ट वर्ड्स का मीनिंग देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, सो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पर क्या है? Hybrid. A hybrid is an individual which is produced by crossing the two homozygous individual which are genetically different. यानी कि जेनेटिकली कैसे है? डिफरेंट है, जेनेटिकली डिफरेंट है, उनके बीच में जब हम क्रॉसिंग कराएँगे तो जो नई चीज बनेगी दैट इज हाइब्रिड। यानी कि सपोज करो आपने एक प्लांट लिया, आपने दो प्लांट लिए, ये प्लांट ए है और ये प्लांट बी है। प्लांट ए और प्लांट बी एक दूसरे से जेनेटिकली डिफरेंट है, यानी कि बिल्कुल अलग है। लेकिन जब हमने इनको क्या कर दिया, साथ में लाया और जो इनसे नया प्रोडक्ट बना that is called as hybrid product. जो हमारा हाइब्रिड प्रोडक्ट बना तो उसमें कुछ पार्ट्स, कुछ कैरेक्टर्स जो है प्लांट ए के भी होंगे और कुछ कैरेक्टर्स जो है प्लांट बी के भी होंगे। तो दोनों की मिक्सिंग से जो एक नया प्रोडक्ट बन रहा है that product is called as hybrid, उसको हम बोलेंगे हाइब्रिड। इसके एग्जाम्पल्स भी आपको दिए हुए हैं। F plants form by crossing tall and dwarf pea plant, यानी कि अगर हम टॉल और डॉर्फ पी प्लांट का जब मिक्सिंग कराएँगे तो हमें जो प्लांट्स मिलेंगे वो कैसे मिलेंगे उसके बारे में दिया है ना। व्हाट इज डोमिनेंट? डोमिनेंट क्या है ये देखिए, डोमिनेंट का मतलब क्या होता है? डोमिनेंट मतलब क्या है, रेसेसिव मतलब क्या है? डोमिनेंट का मतलब होता है जब भी आप Genetics पढ़ोगे ना तो किसी भी चीज को सपोज करो आपको बताना है, आपने एक कैरेक्टर हाइट ले लिया, उसमें आपको बताना है कि ये टॉल है, एक ऑर्गेनिज्म टॉल है और एक आपको बताना है डॉर्फ है। तो जब भी ना हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं तो टॉल में हम capital T capital T use करते हैं और डॉर्फ के केस में हम small T small T use करते हैं। ये कंडीशन तो आप समझ गए होंगे कि ये टॉल के लिए है, ये कंडीशन डॉर्फ के लिए है। लेकिन सपोज करो ऐसे लिखा है एक कैपिटल एक small, what does it indicate, यानी कि इसका मतलब क्या है, ये क्या बता रहा है, ये क्या प्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर आप बोल सकते हो कि ये भी टॉल है, ये क्या है, टॉल है। लेकिन आपका क्वेश्चन ये होना चाहिए कि मैम ये टॉल क्यों है, इसमें तो स्मॉल टी भी है, स्मॉल टी तो डॉर्फ के लिए है, तो हम इसको टॉल क्यों माने? इसलिए क्योंकि जो एक सिंगल कैपिटल टी है ना, ये कैपेबल है इस टी के कैरेक्टर को छुपाने के लिए। तो कह सकते हो कि कैपिटल टी इतना शक्तिशाली है कि स्मॉल टी का कैरेक्टर को शो ही नहीं होने दे रहा। तो कैपिटल टी क्या है? डोमिनेंट है। कैसा है डोमिनेंट? कैसे समझ सकते हो? घर में अगर आप छोटे भाई बहन हो और आपका कोई अगर बड़ा भाई बहन है तो अगर आप अपने, अपना सजेशन दे रहे हो तो आपके सजेशन को क्या करा जाता है? नहीं माना जाता। बड़े भाई बहन के सजेशन को क्या करा जाता है? ज्यादा सुना जाता है। तो आपका सजेशन आपके बड़े भाई बहन ने क्या करा? छुपा दिया, इनडायरेक्टली एक तरह से छुपा दिया। उसी तरह कैपिटल टी ने स्मॉल टी को क्या करा? इसके कैरेक्टर को छुपा दिया। तो कैपिटल टी बेसिकली क्या हुआ? डोमिनेंट। डोमिनेंट यानी कि जैसे आपका बड़ा भाई बहन आपके घर में क्या हुआ? डोमिनेंट, आपको डोमिनेट करेगा। उसी तरह कैपिटल टी क्या हुआ? Dominant character. Now recessive character क्या है? रेसेसिव कैरेक्टर आप ऐसे समझ सकते हो कि जिसका आप रेसेसिव कैरेक्टर को कैसे समझ सकते हो कि रेसेसिव माने जिसका कैरेक्टर शो नहीं हो पा रहा है presence of dominance. Dominant character के प्रेजेंस में इसका कैरेक्टर शो नहीं हो पा रहा। आप समझ लो कि आप और आपके बहन हो साथ में, ठीक है, आपकी दीदी मम्मी को कोई सजेशन दी, आपने भी कोई सजेशन दिया, तो अगर आपकी दीदी वहाँ पे प्रेजेंट है तो आपके सजेशन को इतना नहीं सुना जाएगा, लेकिन इन केस अगर आप अकेले हो तो आपके सजेशन को तब सुना जाएगा, कोई नहीं है आप ही हो तो आपके सजेशन को क्या करा जाएगा? सुना जाएगा। तो रेसेसिव कैरेक्टर अपने आप को तभी शो कर सकता है जब वो दोनों रेसेसिव फॉर्म में हो। किसमें हो? दोनों रेसेसिव। अगर एक भी यहाँ पे कैपिटल टी आ गया जब, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? इसकी बात नहीं सुनी जाएगी, डोमिनेंट कैरेक्टर ही अपने आप को शो करेगा। तो अगर हम इसको रीड करते हैं एक बार, A gene is called dominant when it can express itself in heterozygous condition. Also, it suppresses the expression of recessive allele. Now, what is the meaning of allele? ये जो हम ऐसे प्रेजेंटेशन कर रहे हैं ना, तो ये जो एक दूसरे ये टी और इस टी को ही हम एलील बोलते हैं। एलीली मत बोलना इसको, इसको हम क्या बोलते हैं? एलील बोलते हैं। तो बता रहे हैं gene T for tallness is dominant over dwarfness, यानी कि टी क्या है? डोमिनेंट है। तो इसको भाई बहन वाले एग्जाम्पल्स याद रखोगे तो ज्यादा अच्छे से याद हो जाएगा, डेफिनेशन से याद रखोगे तो भूलने के चांसेस थोड़े ज्यादा हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट स्लाइड आती है हमारी, नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक हमारा है जीनोटाइप। व्हाट इज जीनोटाइप और उसके बाद आता है फिनोटाइप। तो इसको भी बहुत अच्छे और बहुत मजेदार एग्जांपल से हम समझेंगे। जीनोटाइप और फिनोटाइप को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं। देखिए जीनोटाइप में बेसिकली आप ये बोल सकते हो, वन सेकेंड, हेलो हेलो, तो जीनोटाइप में आप बेसिकली बोल सकते हो कि जैसे कि सपोज करो, इधर वाली स्लाइड में ही देखते हैं हम लोग, देखो एक ये टी और ये टी लिखा है, ठीक है, और एक हमने लिख दिया और एक हमने लिख दिया टॉल। क्या लिख दिया? टॉल। और एक तरफ हमने लिख दिया डॉर्फ। क्या लिख दिया? डॉर्फ। तो जब आपको ये दिखाई दे रहा है ना कैपिटल टी, कैपिटल टी इधर लिखा हुआ है, समझ में आ रहा है कि हम एक नई स्लाइड ले लें? चलो हम नेक्स्ट पे बता दे रहे हैं, कंफ्यूज ना हो जिससे। ये देखो इधर हमने लिखा है ऐसे टी और टी, ठीक है, और इधर हमने लिखा है टॉल। क्या लिखा है? टॉल। यहां पर हमने लिखा है टी और टी, ठीक है, इसका मतलब भी क्या होता है? टॉल। क्या होता है? टॉल। तो जब भी आप क्या नाम है इस फॉर्म में एक्सप्रेस कर रहे हो, यानी कि जो भी आप अभी बनाओगे आगे एफ वन जनरेशन बनाओगे, एफ टू जनरेशन बनाओगे, जब भी आप इस फॉर्म में एक्सप्रेस करोगे कि हाँ भाई तीन टी टी बने हैं, एक टी टी बना है, जब इस फॉर्म में एक्सप्रेस करोगे तो ये कंडीशन कहलाती है जीनोटिपिक कंडीशन। कैसी कंडीशन कहलाती है? जीनोटिपिक, या इसको जीनोटाइप बोलते हो। और फिनोटाइप, पीएच, फिनोटाइप यानी कि फिजिकल अपीयरेंस, पीएच से ही फिजिकल स्टार्ट हो रहा है, पीएच से ही फिनोटाइप स्टार्ट हो रहा है। फिनोटाइप का मतलब है कि आपको पता चल गया डायरेक्टली कि है क्या, आपको इससे मतलब नहीं है कि ये दिखता कैसा होगा या इसका जेनेटिक मेकअप कैसा है, आपको बस इतना मतलब है कि हाँ ये कैपिटल टी और कैपिटल टी को भी हमें टॉल कहना है, कैपिटल टी और स्मॉल टी को भी हमको क्या कहना है, टॉल कहना है, राइट। तो कैपिटल टी कैपिटल टी भी टॉल है और कैपिटल टी स्मॉल टी भी टॉल है। ऑल्दो ये दोनों सेम है, क्या इन दोनों में कोई अंतर है? क्या ऐसा है कि ये सुंदर टॉल है और ये बेकार टॉल है? नहीं, दोनों ही टॉल है। लेकिन अगर आप इसका जीनोटाइप देखोगे तो दोनों में डिफरेंस है। क्यों डिफरेंस है? उसमें प्योर कंडीशन है, यानी कि वो कंडीशन है होमोजाइगस, ये कंडीशन है हेटेरोजाइगस, यानी कि इसमें डिफरेंट चीजें प्रेजेंट है। ऑल्दो ये कैरेक्टर सेम ही शो कर रहा है टॉल, कैरेक्टर का एक्सप्रेशन जो है ये सेम शो कर रहा है टॉल। तो जीनोटाइप में आप क्या पढ़ते हो? जेनेटिक मेकअप पढ़ते हो। क्या पढ़ते हो? Genetic makeup. Whereas phenotype में आप जेनेटिक एक्सप्रेशन जो है नहीं पढ़ते हो, ठीक है, आप अपीयरेंस पढ़ते हो। तो अगर आप इसको रीड करोगे तो it is a genetic makeup of an individual for a character individual with same genotype having the same phenotype. Tall pea plants का जीनोटाइप कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। फिनोटाइप का अगर एग्जांपल देखोगे, it is the outward expression. Outward यानी कि हमें मतलब नहीं है भाई कि जीनोटाइप कैसा दिखता है, हमको ये मतलब है कि जीनोटाइप हमें जो, हमें जो मतलब है कि वो मतलब है कि जीनोटाइप कैसा भी दिखता हो, हमें टॉल पता चल रहा है, डॉर्फ पता चल रहा है। इसको ऐसे समझ सकते हो कि हमें नहीं पता सामने वाले का नेचर कैसा है, हमें नहीं पता, हमारे साथ अच्छा है तो हमारे लिए अच्छा है, है ना। सामने वाला अगर आपको कह रहा है भाई उससे बात मत कर, ये जो है अच्छा इंसान नहीं है, तो तुम क्या बोलोगे, भाई मुझे उसके जेनेटिक मेकअप यानी कि मुझे उसकी पर्सनालिटी से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, मेरे सामने उसकी पर्सनालिटी जैसी भी है वो मेरे लिए अच्छी पर्सनालिटी शो कर रहा है तो वो मेरे लिए अच्छा हुआ, मुझे उसके पास्ट से या उसकी पर्सनालिटी से पर्सनल मुझे कोई मतलब नहीं है। तो ऐसे ही कुछ हुआ ना कि टी टी है कि कैपिटल टी स्मॉल टी है, इससे हमें कोई मतलब नहीं है, हमको मतलब है कि वो टॉल है, बस बात खत्म हो गई यहाँ पे।
नेक्स्ट यहाँ पर बता रहा है tall and dwarf character of pea plant are two phenotypic expression of height of a pea plant. यही सेम चीज बता रहा है कि टॉल और डॉर्फ क्या है, फिनोटिपिक एक्सप्रेशंस हैं कैरेक्टर हाइट के। Now what is allele? Allele are different form of a gene. Allele क्या है? डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन है। They determine the same character but to a different degree. Alleles occupy the same position in both the homologous chromosome of a pair. Normally one form चुप गया ये। बेसिकली एलील जैसे सपोज करो ये टी और ये टी है, तो ये एक दूसरे के क्या हो गए, एलील हो गए। क्या हो गया, एलील। यानी कि अभी आपने पढ़ा कि एक कैरेक्टर है, कैरेक्टर का क्या है, ट्रेट है, trait is called as character. Her character के दो एक्सप्रेशन है। जीन क्या है, डीएनए के सेगमेंट में जीन है जो कि कैरेक्टर के लिए कोडिंग करता है, सीक्वेंस है उसमें एक, वही ट्रांसफर होगा एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन। एलील क्या है, उसी जो जीन, जो जीन जा रहे हैं उसी के जो कॉपीज हैं एक तरह से कह सकते हो, वही आपके क्या हुए, एलील हो गए। तो ये सारी चीजें क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटी छोटी चीजें जो आपको पता होनी चाहिए। एग्जाम्पल देखो क्या है, ये जो एलील था ना उसी का एग्जाम्पल है। Gene T is for tallness and its allele, T is for dwarfness, यानी कि ये टी और ये टी एक दूसरे के क्या हो गए, एलील। हम लोग क्या कहते हैं एक दूसरे को भाई भाई, इधर हम क्या कहेंगे, भाई भाई नहीं चलेगा, बायो है ये, एलील चलेगा। क्या चलेगा, एलील। ना होमोजाइगस कंडीशन बहुत सिंपल, ये कंडीशन है तो होमोजाइगस, ये कंडीशन है तो हेटेरोजाइगस। से डिफरेंट एलील दिख रहे हैं तो हेटेरोजाइगस बोल देना, सेम एलील दिख रहे हैं तो क्या बोलोगे, होमोजाइगस बोलोगे। नेक्स्ट देखो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। Tall plants with genotype TT and dwarf plant with genotype TT, वही सेम चीज जो हमने बताई वही चीज डेफिनेशन में लिखी है कि अगर आपके एग्जाम में थ्योरी पोर्शन आएगा तो आप उसको कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, उसके लिए आप इसको रीड कर सकते हो। चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप। नेक्स्ट देखिए, होमोजाइगस हेटेरोजाइगस सबको समझ आ गया, एक बार रिपीट कर देती हूँ। सेम कैरेक्टर, होमो, होमो मतलब सेम, होमो भैया सेम है, होमो भैया कैसे हैं, सेम, होमो मतलब सेम, हेटेरो मतलब डिफरेंट, हेटेरो मतलब डिफरेंट। तो इसको हमेशा याद कर लो, हर केस में ये काम आएगा। आगे जब अभी और चीजें पढ़ोगे तो समझ में आएगा। Hetero means different, homo means same, hetero means different, homo means same. चलो नहीं तो ये इसी पे रुक जाएँगे हम लोग, आगे बढ़ते हैं। हेमीजाइगस कंडीशन क्या होती है? होमो सुना था, हेटेरो सुना था, हेमी क्या है? When an individual possesses only one allele of a gene rather than the normal two. Normally कैसी allele होती है? ऐसे होती है या ऐसे होती है, लेकिन इस केस में क्या है? Human males have only one copy of each gene on the single X chromosome.
सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस बोल रहा है कि जब एक ही हो, एक ही कॉपी ना हो, जैसे बोल रहा है human males have only one copy of each gene on the single X chromosome. Human males have only one copy of each gene, यानी कि ईच जीन की इनके पास कितनी कॉपी होती है? केवल और केवल एक कॉपी होती है। होनी कितनी चाहिए? दो, बट इनके पास कितनी कॉपी होती है? केवल और केवल कितनी कॉपी होती है? एक कॉपी होती है। तो ऐसी कंडीशन को आप बोल सकते हो कि हेमीजाइगस कंडीशन है। वैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, मेन जो है होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस है, बट आप इसको भी एक बार रीड कर लेना। नेक्स्ट आता है प्योर लाइन और प्योर ब्रीडिंग लाइन और ट्रू ब्रीडिंग। ये क्या होता है? The individuals that are all homozygous so that their offspring show no variations, यानी कि अगर ये होमोजाइगस है तो इसका मतलब क्या है, इनकी ऑफस्प्रिंग्स में कोई वेरिएशंस नहीं हो रहे, तो ये कंडीशन कैसी कहलाती है? प्योर ब्रीडिंग, यानी कि ट्रू ब्रीडिंग। जैसे कि सपोज करो आपने एक प्लांट लिया टॉल, एक और प्लांट लिया टॉल, तो यहाँ कंडीशन टीटी है, यहाँ कंडीशन टीटी है, तो जो इनके बच्चे होंगे या इनके ऑफस्प्रिंग होंगे या एक नया प्लांट होगा वो भी कैसा होगा? टॉल ही हो जाएगा ना। कोई मिक्सिंग हो रही है क्या? नहीं, मिक्सिंग तो तब होगी जब आप एक टॉल ले लोगे और एक डॉर्फ ले लोगे, एक टॉल, एक टॉल प्लांट ले लोगे, एक डॉर्फ प्लांट ले लोगे, तब चांसेस है कि टॉल भी बन सकते हैं और तभी चांसेस है कि डॉर्फ कंडीशन भी हो सकती है। यहाँ पर तो कोई चांसेस ही नहीं है, जब हमने प्लांट ही दोनों टॉल लिया है तो हमें रिजल्ट भी टॉल ही मिलेगा। तो ये चीज यहाँ पर क्या बता रहा है कि प्योर लाइन, इसको प्योर लाइन या फिर प्योर ब्रीडिंग आप बोल सकते हो। नेक्स्ट आता है मोनोहाइब्रिड क्रॉस और फिर आता है di hybrid cross. Monohybrid cross और डाई हाइब्रिड क्रॉस पढ़ने से पहले हम एक चीज पढ़ा, पढ़ते हैं, फिर इस पे हम लोग भी वापस आएँगे। देखो अब हमको बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है जो है मोनोहाइब्रिड क्रॉस। पहले इधर हम इसको कुछ थोड़ा एक्सप्लेनेशन समझ लेते हैं, फिर वापस हम उस स्लाइड पे जाके जो बचे हुए टर्म्स हैं उसको एक्सप्लेन करेंगे। एक आता है डाई हाइब्रिड क्रॉस। ये रेड पेन तो बड़ा सुंदर लग रहा है ना बोर्ड पे, आप लोग को विजिबल होगा ही आई थिंक। देखो तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डाई हाइब्रिड क्रॉस में क्या अंतर है? मोनो मतलब एक, जैसे होमो मतलब होमोजाइगस हेटेरो, हाँ होमो मतलब सेम, उसी तरह मोनो मतलब एक, हेटेरो मतलब अलग, तो उसी तरह डाई मतलब दो। तो मोनोहाइब्रिड का मतलब बेसिकली क्या है? मोनोहाइब्रिड का मतलब है कि एक कैरेक्टर की बात करेंगे हम यहाँ पे, किसके कैरेक्टर की बात करेंगे? वन कैरेक्टर। मोनो भैया यानी कि एक कैरेक्टर। यहाँ पे कितने कैरेक्टर की बात करोगे? दो कैरेक्टर। कितने कैरेक्टर की बात करोगे? दो कैरेक्टर। तो मोनो में एक कैरेक्टर, डाई में कितने कैरेक्टर? दो कैरेक्टर। अब यहाँ पर बात यह आती है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस और डाई हाइब्रिड क्रॉस की जरूरत क्यों पड़ी, इसका नाम क्यों आया? तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था ग्रिगर जॉन मेंडल, उन्होंने सबसे पहले एक्सप्लेनेशन दिया किसका, कि कैरेक्टर्स पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में किस तरह जा रहे हैं, यानी कि जो कैरेक्टर्स हैं वो एक पेरेंट से दूसरे पेरेंट्स में नहीं सॉरी, एक पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में कैसे जा रहे हैं, एक पेरेंट से दूसरे पेरेंट्स में नहीं जा सकते, एक पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में कैसे जा रहे हैं। तो ये जो ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर्स है from one parent to offspring, from parents to offspring, this इसकी बेसिकली जो स्टडी करी वो ग्रेगोर जॉन मेंडल ने करी। इन्होंने इसका एक्सप्लेनेशन दिया। इन्होंने पी प्लांट को लिया, यानी कि पी प्लांट जिसे मटर का पेड़ बोलते हैं, जिसका साइंटिफिक नेम पाइसम सटाइवम होता है, तो इन्होंने पी प्लांट पर एक्सपेरिमेंट करा। अभी आप ये भी पढ़ोगे कि इन्होंने पी प्लांट को ही क्यों सेलेक्ट करा एक्सपेरिमेंट करने के लिए। तो पी प्लांट पे इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा। जब इन्होंने पी प्लांट पे एक्सपेरिमेंट करा तो इन्होंने देखा कि इन्होंने कुछ कैरेक्टर्स लिए, ठीक, इन्होंने कुछ कैरेक्टर्स लिए कि हाँ भाई plant, uh, pod shape, pod colour, flower colour, flower shape, plant height, तो इन सब ऐसे करके इन्होंने सेवन कैरेक्टर्स ले लिए। इन्होंने बोला कि चलो मैं इन कैरेक्टर्स पे ना कुछ एक्सपेरिमेंट करता हूँ। तो जो एक्सपेरिमेंट इन्होंने करे उसमें इन्होंने पनेट स्क्वायर बनाए और पनेट स्क्वायर में इन्होंने दो जनरेशन बनाई, एक बनाई एफ वन और एक बनाई एफ टू। इसको फीलियल जनरेशन वन और फीलियल जनरेशन टू भी बोला जाता है। तो जब इन्होंने क्या नाम है एक्सपेरिमेंट करा, ये थोड़ा कहानी की तरह हम समझते हैं। तो जब इन्होंने एक्सपेरिमेंट करा, तो जब इन्होंने एक कैरेक्टर पे एक्सपेरिमेंट करा तो इन्होंने देखा इनकी एफ वन जनरेशन सारी सेम है। इन्होंने सेल्फ पॉलिनेशन करा, सेल्फ पॉलिनेशन नहीं, इन्होंने क्रॉस पॉलिनेशन करा। एफ वन जनरेशन में क्रॉस पॉलिनेशन करा, जैसे कि कैसे अभी हम समझाएँगे ये चीज। मोनोहाइब्रिड क्रॉस में सपोज करो इन्होंने दो कैरेक्टर, एक टॉल कैरेक्टर इधर लिया और एक कैरेक्टर इन्होंने इधर लिया, ये कैसा पॉलिनेशन हो रहा है, क्रॉस पॉलिनेशन हो रहा है। जब इन्होंने ये पॉलिनेशन करा ना तो इनको दिखा कि एफ वन जनरेशन में जो सारे ऑफस्प्रिंग्स हैं वो ऐसे बन रहे हैं। कैसे बन रहे हैं, ऐसे बन रहे हैं। तो इन्होंने कहा भाई मेरा काम तो था कि मैं एक्सपेरिमेंट करूँगा, कुछ डिफरेंट दिखाऊँगा दुनिया को, लेकिन यहाँ तो सारे कैरेक्टर सेम ही हो गए, यानी कि मुझे तो सारे टॉली प्लांट मिल गए, तो मेरा फायदा क्या हुआ एक्सपेरिमेंट इतना करने का, इतने, इतने साल की तपस्या तो मेरी खराब हो गई। तो इन्होंने फिर एफ टू जनरेशन किया, यानी कि इन्होंने कहा चलो ठीक है जो रिजल्ट आया है मैं उसको सेल्फ पॉलिनेट कराता हूँ। सेल्फ पॉलिनेट कैसे कराया होगा, इसी टीटी में इन्होंने फिर से इस टीटी को इंटू कर दिया। तो यहाँ पर अब इन्होंने देखा कि जो रेशियो आ रहा है वो थ्री इज टू वन आ रहा है। थ्री इज टू वन का मतलब क्या है, तीन टॉल प्लांट आए और एक कैसा आया, डॉर्फ आया। तो इन्होंने कहा हाँ चलो यार मेरी जो तपस्या थी वो सफल हुई, मुझे कुछ अलग जो है नंबर ऑफ प्लांट्स मिल रहे हैं, कुछ डिफ्रेंसिएशन मुझे मिला। तो पहले हमने क्या समझा कि ग्रेगर जॉन मेंडल थे जिन्होंने ट्रांसफर ऑफ जीन के बारे में, मतलब कैरेक्टर्स कैसे पेरेंट्स से बच्चों में जा रहा है इसके बारे में स्टडी कर रहे थे। तो उन्होंने पी प्लांट पे स्टडी करा। पी प्लांट पे क्यों स्टडी करा ये अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। दूसरा फिर उन्होंने दो नाम दिए, एक दिया मोनोहाइब्रिड, एक दिया डाई हाइब्रिड। मोनोहाइब्रिड एक कैरेक्टर पे बात करेंगे, डाई हाइब्रिड दो कैरेक्टर की बात एक साथ करेंगे। तो जब उन्होंने मोनोहाइब्रिड क्रॉस करा तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस की एफ वन जनरेशन में देखा कि सारे जो उनके प्लांट्स हैं वो सेम ही आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि अब मैंने सेल्फ पॉलिनेशन किया था, अब मैं, अ, मैंने क्रॉस पॉलिनेशन किया था, अब मैं सेल्फ पॉलिनेशन करके देखता हूँ। जब उन्होंने सेल्फ पॉलिनेशन करा तो उन्हें रेशियो मिल गया, तीन प्लांट टॉल मिल गए और एक प्लांट कैसा मिल गया, डॉर्फ मिल गया। तो ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस हुआ। अब जब मोनोहाइब्रिड क्रॉस से उनका ये रिजल्ट सब में आने लगा, three is to one, F two generation सारी थ्री इज टू वन आने लगी, तो उन्होंने कहा चलो मैं डाई हाइब्रिड क्रॉस करता हूँ। डाई हाइब्रिड में क्या करूँगा, जैसे मैंने अभी केवल टॉलनेस लिया, यानी कि मैंने हाइट का कैरेक्टर लिया, अब मैं हाइट लूँगा और फ्लावर कलर लूँगा। इसी तरह मैं हाइट लूँगा, फ्लावर पोजीशन लूँगा, इसी तरह मैं फ्लावर पोजीशन फ्लावर कलर लूँगा। यानी कि अभी मोनो हाइब्रिड में वो एक कैरेक्टर को लेके चल रहे थे, डाई हाइब्रिड में वो दो कैरेक्टर्स को लेके चलेंगे। तो this is the difference between monohybrid cross and dihybrid cross. Next देखो, Gregor Johann Mendel was first to explain the mechanism of transmission of characters from parents to the offspring generation after generation. He is therefore considered to be the pioneer of modern genetics and is called the father of genetics. This is very important. Gregor Johann Mendel is called as the father of genetics. एकदम रट लेना, मतलब बहुत टाइम तक काम आएगा, हमेशा ही काम आएगा। तो फादर ऑफ जेनेटिक्स कौन है? Gregor Johann Mendel. किस पे एक्सपेरिमेंट करा इन्होंने? पी प्लांट पर। अब नेक्स्ट देखो, Mendel conducted his historic hybridization cross breeding experiment on garden pea, जिसका नाम मैंने आपको अभी बता दिया था साइंटिफिक, पाइसम सटाइवम। ये जगह हम लोग के पीडीएफ में है, अभी हम लोग यहाँ समझेंगे। नेक्स्ट आप एक टेबल एक बार देख लो पहले, ये नहीं, ये देखो, ये टेबल आपको दिख रहा है। इस टेबल में सेवन कैरेक्टर्स हैं। सेवन कैरेक्टर्स देखो, काउंट कर लो, one two three four five six seven, seven characters हैं, जिसमें से पहला कैरेक्टर है प्लांट हाइट। प्लांट हाइट के एक कैरेक्टर है, यानी कि एक ट्रेट है, इसके दो एक्सप्रेशन है, या तो टॉल होगा या तो डॉर्फ होगा। फ्लावर पोजीशन, या तो फ्लावर पोजीशन एक्सियल होगी। एक्सियल का मतलब समझते हो? एक्सियल का मतलब है जो मेन एक्सिस है वो ग्रो कर रही है और फ्लावर साइड में निकल रहा है। कहाँ निकल रहा है? साइड में। और टर्मिनल का मतलब क्या है? मेन एक्सिस ग्रो करना बंद कर दिया और फ्लावर यहीं पे निकल गया। ये वाली कंडीशन को बोलते हो एक्सियल, और इस वाली कंडीशन को क्या बोलते हो? टर्मिनल। अभी हम मोनोहाइब्रिड और डाईहाइब्रिड क्रॉस बनाना एक बार सिखा देंगे, मोनोहाइब्रिड बता देंगे, डाईहाइब्रिड आप कर लोगे खुद से। देखो एक्सियल और ये कैसी है? टर्मिनल। तो फ्लावर पोजीशन एक ट्रेट है, फ्लावर पोजीशन एक कैरेक्टर है, इसके एक्सप्रेशंस कितने होंगे? दो। क्या होंगे? एक्सियल हो सकता है, टर्मिनल। फ्लावर कलर डोमिनेंट कौन सा? अच्छा जो इधर लिखे हैं वो डोमिनेंट है। डोमिनेंट का मतलब तो समझ गए हो कि अगर डोमिनेंट और रेसेसिव प्रेजेंट है तो शो कौन सा होगा? डोमिनेंट। पर्पल और व्हाइट प्रेजेंट है साथ में तो शो क्या होगा? पर्पल। तो ये क्या है? फ्लावर कलर है, और ये, ये क्या है? पर्पल है, और ये क्या है? व्हाइट है। उसी तरह अगर इधर आ जाओ, पॉड शेप इधर क्या है? इन्फ्लेटेड, और इधर क्या है? कंस्ट्रिक्टेड। कंस्ट्रिक्टेड यानी कि थोड़ा सा सिकुड़ा हुआ, सिकुड़ा हुआ। पॉड कलर इधर ग्रीन है डोमिनेंट, इधर येलो है। Seed shape round dominant, wrinkled यानी खा-, सारी खराब चीज रेसेसिव है। सीड कलर येलो डोमिनेंट और ग्रीन क्या है? रेसेसिव। सीड कलर और पॉड कलर में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो आप इसको याद रखना बच्चे के हम लोग भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि पॉड कलर में ग्रीन डोमिनेंट है और सीड कलर में येलो डोमिनेंट है। तो कैसे इसको याद कर लेना कि एक याद कर लो, दूसरे वाले को हमेशा ऑपोजिट कर देना। सीड कलर और पॉड कलर में पॉड कलर हमारा आपका जो है डोमिनेंट इसमें ग्रीन होगा, वेयर एज सीड कलर में येलो डोमिनेंट होगा। तो इस चीज को याद रखना। तो ये टेबल है, ये कैरेक्टर्स है, इन्हीं कैरेक्टर्स के बेसिस पर मेंडल अपना क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। इन्हीं कैरेक्टर्स के बेसिस पर वो मोनोहाइब्रिड क्रॉस बनाएँगे और इन्हीं के केसेस पर वो क्या बनाएँगे, डाई हाइब्रिड क्रॉस भी बनाएँगे। तो अब हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस बनाते हैं। देखिए हम कौन सा क्रॉस बनाएँगे, सबसे पहले मोनोहाइब्रिड क्रॉस।
साथ साथ आप लोग भी प्रैक्टिस करते जाओगे तो इजी हो जाएगा। तो एक कैरेक्टर जो इन्होंने लिया मोनोहाइब्रिड क्रॉस में, वो इन्होंने लिया हाइट। इन्होंने कैरेक्टर कौन सा लिया? हाइट लिया। हाइट के कैरेक्टर के कितने एक्सप्रेशन होते हैं बताओ जल्दी? दो एक्सप्रेशन होते हैं, एक होता है टॉल और एक होता है डॉर्फ। टॉल के लिए क्या लिखते हो? Capital T capital T. Dwarf के लिए क्या लिखते हो? Small T small T. अब पनेट स्क्वायर इस तरह से बना लो। आपकी बुक्स में क्रिस क्रॉस मेथड भी बताते हैं, पनेट स्क्वायर थोड़ा ज्यादा इजी होता है। देखो एक तरफ आप ये कैपिटल टी कैपिटल टी लिख दो, एक तरफ स्मॉल टी स्मॉल टी लिख दो, ठीक है। स्टेप वाइज समझो, मोनोहाइब्रिड क्रॉस लिखो, कैरेक्टर लिखो, कैरेक्टर के दो एक्सप्रेशन लिखो, उनका रिप्रेजेंटेशन लिखो, ऐसे बॉक्स बनाओ जिसमें कट्टम पुट्टम बचपन में खेलते थे। इधर कैपिटल टी कैपिटल टी लिखो, इधर स्मॉल टी स्मॉल टी लिखो, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन कर दो। सबका मल्टीप्लीकेशन क्या आ रहा है? Capital T small T capital T small T capital T small T. क्या आ गया? Capital T small T. अब अगर यहाँ पर हमेशा लिखा जाता है जीनोटाइप, क्या लिखा जाता है? जीनोटाइप। तो जीनोटाइप इनका सबका क्या है? सेम। कैसा है? सेम। जीनोटाइप में क्या लेते थे? ये जो एक्सप्रेशन है, जेनेटिक एक्सप्रेशन सबका कैसा है? सेम। तो क्या लिख दोगे? सेम ही है सबका जेनेटिक एक्सप्रेशन। दूसरी चीज, ये कौन सी जनरेशन बना रहे हो? एफ वन। कौन सी जनरेशन बना रहे हो ये? F one generation. पहले हमने अभी बताया था ना, उन्होंने एफ वन जनरेशन बनाई, जब सब सेम मिला तो उन्होंने कहा मेरी तपस्या खराब हुई, तो उन्होंने क्या करा? एफ टू जनरेशन बनाई। तो एफ वन जनरेशन में सब सेम आया, सेम आया फिनोटाइप, लेकिन फिनोटाइप देखो क्या आया। फिनोटाइप जब जीनोटाइप सेम है तो फिनोटाइप भी सबका कैसा है? फिनोटाइप सबका टॉल है। कैसा है? टॉल। क्यों टॉल है भैया, डॉर्फ क्यों नहीं है? है तो स्मॉल टी भी प्रेजेंट ना, क्यों? डोमिनेशन। यहाँ क्या हो रहा है? डोमिनेंट कैरेक्टर शो हो रहा है। डोमिनेंट कैरेक्टर क्या होता है? टॉल, इसलिए टॉल शो हो गया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट हम बनाएंगे एफ टू जनरेशन। नेक्स्ट क्या बनाएंगे? F two generation. कंफ्यूज मत होना, ये इसका पार्ट नहीं है क्रॉस ब्रीडिंग एक्सपेरिमेंट का। अभी एफ टू जनरेशन में देखो क्या होगा। एफ टू जनरेशन में जो हमारा रिजल्ट आया वो आया T T into T T. अब वहां पर हमने कराया था क्रॉस पॉलिनेशन, यहां पर हम करा देंगे सेल्फ पॉलिनेशन। वहां पर हमने क्या कराया? क्रॉस पॉलिनेशन, यहां पर हम करा देंगे सेल्फ पॉलिनेशन। तो जब आप सेल्फ पॉलिनेशन कराओगे तो फिर से हम कट्टम पुट्टम वाला बॉक्स बनाएंगे। अब हम इधर देखेंगे capital T small T capital T small T, capital T capital T capital T small T capital T small T capital T small, कुछ गलत हो गया, हाँ स्मॉल टी स्मॉल टी, ये इधर से स्मॉल टी स्मॉल टी आएगा, capital T capital T capital T small T capital small T capital T small T small T. तो केवल हमने क्या बताया था, रिसेसिव अपने आप को तभी शो कर सकता है, आप अपने कैरेक्टर, आप अपनी बात को तभी मनवा सकते हो जब आप अकेले हो, आपका भाई बहन घर पे प्रेजेंट ना हो, तो ये तभी शो करेगा खुद को जब दोनों कैसे हो, रिसेसिव। तो यहाँ पर जो रेशियो आया जीनोटिपिक, यहाँ पर जो जीनोटिपिक रेशियो आया वो तो देखो देखने वाला रेशियो है, कैपिटल टी कैपिटल टी आया एक, एक कैपिटल टी स्मॉल टी आया और एक ये और ये आया। अब यहाँ देखो ये कितनी बार है, कैपिटल टी कैपिटल टी कितनी बार है, एक बार। कैपिटल टी स्मॉल टी कितनी बार है, दो बार, और स्मॉल टी स्मॉल टी कितनी बार है, एक बार। तो जीनोटिपिक रेशियो ये है, लेकिन जो फिनोटिपिक रेशियो है वो क्या होता है, फिनोटिपिक रेशियो इसका है three is to one. Three is to one क्यों है, क्योंकि तीन टॉल है, two one one, two plus one, तीन टॉल है और एक डॉर्फ है। और क्या फिनोटिपिक का मतलब है कि उसका नेचर कैसा है, नहीं, उसको क्या मतलब है, मुझे क्या मिल रहा है, टॉल मिल रहा है कि डॉर्फ। तो क्या हुआ यहाँ पे, तीन कैरेक्टर कैसे है, ये जो है टॉल हो गया और एक कैसा आ गया, डॉर्फ हो गया। तो अगर आप जेनेटिक मेकअप के बेसिस पे देखोगे तो क्या यहाँ पे आप, आपको ऐसे रिप्रेजेंटेशन करना है, लेकिन अगर फिनोटिपिक देखोगे तो डायरेक्टली आपको जो अपीयरेंस है उसके बेसिस पर आपको सीक्वेंस लिखना है। नेक्स्ट देखिए, ये थी मोनोहाइब्रिड क्रॉस की बात। ये हमने किसकी बात करी, मोनोहाइब्रिड की। अब हम वापस अपनी स्लाइड पे आते हैं। तो यहाँ पर मोनोहाइब्रिड डाईहाइब्रिड हमने समझा दिया है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, डाईहाइब्रिड क्या क्रॉस क्या होता है। नेक्स्ट आप देखो होमोगैमेटिक, होमोगैमेटिक जैसे फीमेल्स में एक्स एक्स है तो ये कैसी है, होमोगैमेटिक। हेटेरोगैमेटिक जैसे कि मेल्स में एक्स है और वाई है तो मेल्स क्या है, है जिसको बोल सकते हो आप हेटेरोगैमेटिक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है mutation. What is mutation? Mutation का मतलब होता है कि कुछ सडन चेंज आ जाना। म्यूटेशन का मतलब है बेसिकली सडन चेंज, यानी कि अगर हमारे जेनेटिक मेकअप में, जीन्स में कोई सडन चेंज आ रहा है तो that is called as mutation. अब देखो हमारे बॉडी में कई, दो, हमारी बॉडी में जो हम क्रोमोसोम के बारे में पढ़ते हैं तो दो तरह के बारे में पढ़ते हैं। एक होता है autosomal chromosome, autosomal chromosome, autosomal chromo, क्या हो गया ये, autosomal chromosome, autosomal chromosome, autosomal chromosome, ऐसा होता है तुम लोग के साथ भी? मेरे साथ अक्सर हो जाता है। चलो खैर देखो माइक भी गिर गया, मिनट, माइक ने कहा कि इतनी बार ऑटोसोमल ऑटोसोमल बोल दिया कि मैं जा रहा हूँ, मैं बोर हो गया हूँ। चलो तो क्रोमोसोम बेसिकली क्या होते हैं, दो टाइप के क्रोमोसोम जो है 22 पेयर्स ऑफ Chromosomes होते, 23 पेयर्स ऑफ Chromosomes होते हैं, जिसमें से 22 कैसे होते हैं, ऑटोसोम, और वन पेयर क्या होता है, सेक्स क्रोमोसोम। हमने बताया म्यूटेशन क्या है, सडन चेंज। तो सडन चेंज जो ट्रांसफर होगा ना एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, तभी होगा जब आपकी सेक्स क्रोमोसोम में म्यूटेशन आए। अगर ऑटोसोम में है तो जरूरी नहीं है कि वो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जाए, लेकिन जब आपके सेक्स क्रोमोसोम में म्यूटेशन आता है तो वो जो है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर होता है। वेरिएशंस क्या है, वेरिएशंस आपको पता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या शो करता है, वेरिएशन। कुछ कैरेक्टर्स मदर से आते हैं, कुछ कैरेक्टर फादर से आते हैं, एक नया इंडिविजुअल बनता है जिसमें क्या होता है, वेरिएशंस होते हैं। ब्रदर और सिस्टर में क्या होता है, वेरिएशंस होता है। हमारे पेरेंट्स और हम में क्या है, वेरिएशंस हैं। नेक्स्ट आता है Mendel and his hybridization experiment. तो पहले हमने मोनोहाइब्रिड यहाँ पर प्रैक्टिस कर चुके हैं हम, तो मोनोहाइब्रिड को हम कर देंगे टिक मार्क कि हमें आता है। अब देखो चलो डाई हाइब्रिड क्या होता है। डाई हाइब्रिड में दो कैरेक्टर्स ले लेते हैं हम, एक बार डाई हाइब्रिड भी समझा देते हैं। डाई हाइब्रिड में एक ले लो फ्लावर कलर एक ले लो फ्लावर कलर, एक कैरेक्टर, और एक ले लो सीड कलर। एक क्या ले लो? Seed colour. Seed colour अभी हमने बताया था, पॉड कलर क्या था? Green dominant. सीड कलर कौन सा डोमिनेंट होगा? येलो। देखो सीड कलर कौन सा डोमिनेंट होगा? उल्टा आ गया क्या? ये देखो सीड कलर कौन सा डोमिनेंट है? येलो। तो हम क्या लेंगे? येलो। अरे ठीक है, सीड कलर लेंगे और फ्लावर कलर। फ्लावर कलर में जो डोमिनेंट था वो क्या था? पर्पल। मैं ऐसे ही लिख रही हूँ, ऊपर लिख दे रही पर्पल। हमेशा अल्फाबेट सेम लेने की कोशिश करना जिससे कंफ्यूजन नहीं होगा। डोमिनेंट क्या है? पर्पल। और रेसेसिव क्या है? व्हाइट। तो यहाँ पे स्मॉल पी स्मॉल पी लिख दो। सीड कलर, सीड कलर में जो आपका यहाँ पर डोमिनेंट है वो क्या है? येलो। और रेसेसिव क्या है? ग्रीन। तो ऐसे ले लिया। अब इसमें कौन सी जनरेशन बनाओगे? पहले एफ वन जनरेशन बनाओगे। कौन सी जनरेशन बनाओगे इसमें? एफ वन जनरेशन बनाओगे। और एफ वन जनरेशन जब बनाओगे तो इसमें भी सब कैसा आएगा? सेम आएगा। क्या आएगा? सेम आएगा। इसके बाद एफ वन जनरेशन में क्या कर रहे हो? कौन सा पॉलिनेशन कर रहे हो? क्रॉस पॉलिनेशन कर रहे हो। कैसा पॉलिनेशन कर रहे हो? क्रॉस पॉलिनेशन कर रहे हो। वेयर एज जब आप एफ टू जनरेशन बनाओगे तो कैसा पॉलिनेशन करोगे? सेल्फ पॉलिनेशन करोगे। इसको, इसको बनाने का आप लोग एक बार ट्राई करना, समझ गए ना? डोमिनेंट डोमिनेंट एक साथ लेना, ऐसे P P Y Y into P P Y Y. कैसे बनाओगे? इस पी को इधर दिखोगे तो एक आपका बनेगा पी वाई, इधर चार पी वाई कॉम्बिनेशन बन जाएँगे। कितने बन जाएँगे? चार। मैं करके एक बार दिखा दे रही हूँ। इधर कितने बन जाएँगे? P Y P Y P Y, और इधर क्या बन जाएगा? P Y. नेक्स्ट देखो, इसको कहाँ हम लोग कंप्लीट करें, इधर लिख दिया है, स्क्रीनशॉट ले लो ताकि जब स्लाइड पढ़ो तो कंफ्यूजन ना हो। एफ टू अभी देखो हम लोग को स्लाइड का, चलो इधर देख लो, मोनो हाइब्रिड क्रॉस लिखा है बट डाई हाइब्रिड के लिए देखो जगह दी होगी। हाँ चलो यहीं पे पढ़ते हैं। देखो डाई हाइब्रिड क्रॉस हम पढ़ रहे हैं ना, तो डाई हाइब्रिड में हमने क्या, हमने क्या बना लिया, एक ये पी वाई, ये पी वाई और ये पी वाई और ये पी वाई हमने बना लिया। दूसरा हमने क्या बनाया, P Y, P Y, P Y और इधर क्या बनाया, पी वाई। अब इसमें एफ वन जनरेशन जब बनाओगे तो कैसा पॉलिनेशन कर रहे थे, क्रॉस। तो इसमें तुम ऐसे कट्टम कुट्टम बना लो, ज्यादा बनाओगे क्यों, क्योंकि अब हमारे पास नंबर ऑफ ये सेट क्या है, ज्यादा है, तो ऐसे चार ऐसे बना लो। यहाँ पे लिखो capital P capital Y capital P capital Y capital P capital Y capital P capital Y.
Small p small y small p small y small p small y small p small y, तो एक्सटेंड कर दो। अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, capital P small p capital Y small y, capital P small p capital Y small y. तो ये ऐसे जब आप देखेंगे तो ये सारे कैसे आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। तो इसका मतलब जो मेंडल ने एक्सपेरिमेंट करा उनकी सारी तपस्या क्या हो गई, खराब हो गई। तो अब यहाँ पे कौन सी जनरेशन बनाएँगे वो, एफ टू। अब देखो एफ टू जनरेशन में क्या होगा, एफ वन में कौन सा पॉलिनेशन करा, क्रॉस, एफ टू में कौन सा पॉलिनेशन होगा, सेल्फ पॉलिनेशन। एफ टू में कौन सा पॉलिनेशन होगा, सेल्फ पॉलिनेशन। सेल्फ पॉलिनेशन किसके बेसिस पर होता है, जो यहाँ पर आता है, जैसे कि capital P small p capital Y small y. इसका मतलब है कि पर्पल और येलो कंडीशन आ रही है। कौन सी कंडीशन आ रही है, पर्पल और कौन सी आ रही है, येलो। तो अब इसी में आप क्या करोगे, सेल्फ पॉलिनेशन, यानी कि capital P small p capital Y small y. अब इसी में आपको क्या बनाना है, चार सेट बनाने हैं। एक बार इस पी को इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो कैपिटल पी कैपिटल वाई एक सेट बना, फिर इसी कैपिटल पी को स्मॉल वाई के साथ कर लो, ठीक है, फिर स्मॉल पी को कैपिटल वाई के साथ लिख दो और स्मॉल पी को क्या लिख दो, स्मॉल वाई के साथ लिख दो। ऐसे ही कॉम्बिनेशन इधर बनेगा। जब इसको सॉल्व कर लोगे तो इसका फिनोटिपिक जो रेशियो आता है वो क्या आता है, इसका फिनोटिपिक रेशियो आता है nine is to three is to three is to one. Phenotypic ratio कौन सा होता है, जो केवल फिजिकल अपीयरेंस से मतलब रखता है, इसको नहीं पता कि इसका नेचर कैसा है, इसका जेनेटिक मेकअप कैसा है, इससे इसको कोई मतलब नहीं। तो हमने क्या पढ़ा, हमने जो है मोनोहाइब्रिड क्रॉस पढ़ा। मोनोहाइब्रिड क्रॉस हमने क्यों पढ़ा, क्योंकि मेंडल ने जो है सेवन कैरेक्टर्स लिए जिसपे उन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट करा। उस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने सबसे पहले मोनोहाइब्रिड क्रॉस करा एक कैरेक्टर को लेके, डाई हाइब्रिड क्रॉस करा जिसमें उन्होंने दो कैरेक्टर लिए। जब उन्होंने हमने उन्होंने मोनोहाइब्रिड क्रॉस करा तो उन्होंने एफ वन जनरेशन बनाई। एफ वन जनरेशन में जो सारे सीक्वेंस आए वो सेम आए। उसके लिए उन्होंने क्या करा, एफ टू जनरेशन बनाई। जब एफ टू जनरेशन बनाई तो उन्हें कुछ, हाँ उन्हें लगा कि हाँ चलो कुछ डिफरेंट, अ, एक्सपेरिमेंट में हमारे आया तो उनकी मेहनत खराब नहीं हुई। फिर उन्होंने आगे सोचा कि चलो डाई हाइब्रिड क्रॉस करते हैं, यानी कि अभी एक कैरेक्टर की बात कर रहे थे, अब चलो दो कैरेक्टर की बात करते हैं। जब उन्होंने दो कैरेक्टर की बात करी तो उन्होंने ये कि देखा कि दो कैरेक्टर में क्या हो रहा है, इसमें भी सेम चीज हो रही है, एफ वन जनरेशन में सब सेम आ रहा है और एफ टू जनरेशन में क्या आ रहा है, डिफरेंट आ रहा है। उसमें एफ वन जनरेशन में क्या, उसमें एफ टू जनरेशन में जो फिनोटाइप रेशियो था वो थ्री इज टू वन था, वेयर एज डाई हाइब्रिड में nine is to three is to three is to one है, और ये हमेशा कांस्टेंट रहता है, कभी चेंज नहीं होता। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस और मोनो हाइब्रिड क्रॉस समझ आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, <clears throat> ये देखिए ये दूसरा मेथड है क्रिस क्रॉस वाला। ये आपका फिनोटिपिक रेशियो लिखा हुआ है, ये आपका जीनोटिपिक रेशियो लिखा हुआ है। जो हमने मेथड बताया वो पनेट स्क्वायर वाला था, ये क्रिस क्रॉस वाला मेथड है। आप दोनों ही, अ, कर सकते हो एग्जाम्स में। नेक्स्ट ये एक टॉपिक था Mendel's cross breeding experiment. Cross breeding experiment का मतलब है कि जो मेंडल ने पी प्लांट लिया था ना, वो प्लांट जो है बाइसेक्सुअल था। बाइसेक्सुअल का मतलब है उसमें स्टिग्मा भी प्रेजेंट है और उसमें स्टेमन भी प्रेजेंट है, जिसका मतलब है कि सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। लेकिन मेंडल को क्या चाहिए था, वेरिएशन चाहिए था, तो उन्होंने इसलिए क्रॉस, क्रॉस ब्रीडिंग का मेथड अपनाया। कैसे? उन्होंने एंथर्स को हटा दिया। एंथर्स क्या होते हैं? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। एंथर्स को उन्होंने हटा, हटा दिया और इस प्रोसेस को उन्होंने बोला इमासिकुलेशन। क्यों हटाया एंथर को? एंथर को इसलिए हटाया ताकि पॉलन ग्रेन जो है स्टिग्मा पे ना जा सके। जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पर नहीं जाएगा तो अपने मनपसंद का पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पर क्या कराएँगे, लैंड कराएँगे और फिर देखेंगे कि कैसे रिजल्ट उनको मिलते हैं। तो the process of removal of anther is basically called as emasculation. Next देखिए, ये टेबल भी आपने कैरेक्टर का इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है why did Mendel select garden pea, यानी कि उन्होंने ये पी प्लांट को सेलेक्ट क्यों करा। तो सबसे पहले तो ये था कि ये बायसेक्सुअल था, सेल्फ पॉलिनेशन था, इसमें कोई पॉलिनेशन का झंझट नहीं था, इसलिए इन्होंने पी प्लांट लिया। दूसरी चीज इसकी वेराइटी थी और ये जो है, अ, विजिबल था, यानी कि जो भी कैरेक्टर्स थे वो इसमें विजिबल थे। एक बार रीड कर लेते हैं। Pea plant bear bisexual flower, यानी कि इसमें जो फ्लावर है वो कैसे है, बायसेक्सुअल। बायसेक्सुअल है तो पॉलिनेशन कैसा होगा, <clears throat> सेल्फ। स्ट्रक्चर कैसा है, स्ट्रक्चर जो है इसका क्रॉस पॉलिनेशन की प्रेफरेंस नहीं देता। क्यों? क्योंकि बायसेक्सुअल है तो जो पॉलन ग्रेन होगा वो स्टिग्मा पर ही लैंड कर जाएगा, जिसकी वजह से सेल्फ पॉलिनेशन होगा। Being self pollinated pea plants are available in homozygous form, यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन हो रहा है, इसका मतलब ये किस कंडीशन में मिल रहा है, होमोजाइगस में मिल रहा है, यानी कि जनरेशन आफ्टर जनरेशन के बाद इसमें कोई चेंज नहीं आ रहा। तो जो भी पी प्लांट पे आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो वो प्योर लाइन है। कैसा है, प्योर लाइन। अभी हमने प्योर ब्रीडिंग और प्योर लाइन पढ़ाया तो वही वाला प्योर लाइन की बात यहाँ पर करी जा रही है। नेक्स्ट है pea plants are annual, therefore several generations could be studied within a short period, यानी कि सेवरल जनरेशंस के बारे में हम स्टडी कर सकते हैं। तो इतने सारे फायदे थे पी प्लांट लेने के, इसलिए उन्होंने एक्सपेरिमेंट पी प्लांट पे करा। मोनोहाइब्रिड क्रॉस आप समझ चुके हो, डाई हाइब्रिड भी समझ लिया हमने। मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, अब हमें मेंडल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में समझना है। मेंडल्स ने तीन लॉ दिए। पहला लॉ आप समझ चुके हो, law of dominance and law of recessiveness जिसको बोलेंगे। दूसरा है सेग्रीगेशन और तीसरा है इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। देखो एक एक करके समझते हैं। लॉ ऑफ डोमिनेंस की जब बात आ रही है तो इसका मतलब क्या है, कैपिटल टी लिया, स्मॉल टी लिया, तो कैपिटल टी और स्मॉल टी में कौन सी कंडीशन हमेशा शो होगी, टॉल। कौन सी कंडीशन शो होगी, टॉल। इसका मतलब है कि जो घर की बड़ी बहन है उसी की बात सुनी जा रही है, जिसका मतलब यहाँ पर कौन सा लॉ आ गया, लॉ ऑफ डोमिनेंस। कौन सा लॉ आ गया, law of, law of dominance. तो लॉ ऑफ डोमिनेंस का मतलब है कि डोमिनेंट बच्चा की बात सुनेंगे, रेसेसिव की बात नहीं सुनी जाएगी। तो law of dominance. Now what is the meaning of law of segregation? Segregation यानी कि जब भी कैरेक्टर्स जीन्स के फॉर्म में आते हैं, जब भी जीन्स आते हैं, एलील्स आते हैं, तो उनमें बीच में कोई भी सेग्रीगेशन नहीं होता।
तो कोई भी क्या नाम है सेग्रीगेशन नहीं होता, गैमीट्स कैसी होती हैं, प्योर होती हैं। जैसे कि सपोज करो मेल गैमीट आई एक्स एक्स और फीमेल गैमीट आई एक्स वाई, है ना। अब यहाँ पर चांसेस क्या है, चांसेस हैं कि अगर ऑफस्प्रिंग बनेगा तो चांसेस है कि एक्स चला जाए और इधर से चांसेस है कि एक्स चला जाए। तो यहाँ पर चांसेस क्या है, 50% चांसेस है कि एक्स जाएगा, 50% चांसेस है कि वाई जाएगा। तो इंडिपेंडेंट है ना, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या हो रहा है, क्या मिक्सिंग हो रही है? नहीं। यहाँ पर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में भी आप यही कह सकते हो कि जो गैमीट्स हैं या जो एलील्स हैं वो इंडिपेंडेंट है, यानी कि ये जो ये टी है और ये टी है ये एक दूसरे से मिक्सिंग नहीं है। यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, इंडिपेंडेंट। जैसे कि सपोज करो इस टी और इस टी का मतलब है टॉल ही आएगा, यानी कि डोमिनेंट, यहाँ का लॉ ऑफ डोमिनेंस काम करेगा। और इस टी और इस टी से सपोज करो एक कलर बनता है डोमिनेंट रेड आ रहा है, रेड ही आएगा। अगर ये टी और ये टी होगा तो कैसा आएगा, व्हाइट है तो व्हाइट ही आएगा। लेकिन ऐसा तो नहीं हो रहा ना कि ये टी और ये टी पिंक हो जा रहा है, ऐसा हो रहा है क्या? नहीं, या तो रेड है या तो व्हाइट है, डोमिनेंट है तो रेड है और डोमिनेंट नहीं है तो व्हाइट है। तो यहाँ पर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है, यानी कि इससे और इसमें आपस में कोई मिक्सिंग नहीं हो रही है, ठीक है। तो यही मतलब था इनके तीन लॉ का। डोमिनेंस वाला आप समझ गए, सेग्रीगेशन यानी कि सेग्रीगेट करेंगे, सेग्रीगेशन मतलब अलग होना बेसिकली, तो अलग होना 50% 50% एक्स पे डिपेंड करेगा, 50% वाई पे डिपेंड करेगा कि कौन जाए। और लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट भी बता दिया। देखिए लॉ ऑफ डोमिनेंस में आप समझ गए कि टी और टी तो कौन सा शो करेगा, डोमिनेंट कैरेक्टर खुद को शो करेगा। डोमिनेंट वाला क्या होगा यहाँ पर, टॉल क्या होगा, विजिबल होगा। नेक्स्ट अगर आप देखोगे सेग्रीगेशन, यानी कि ये अगर यहाँ पर इसमें एक्स और ये वाला एग्जाम्पल ले लो तो इसमें ये और ये आपस में डिपेंड एक दूसरे पे नहीं कर रहे, दोनों के चांसेस कैसे हैं, 50-50% है। कैसे चांसेस है, 50-50% यहाँ पर चांसेस है सेग्रीगेट होने के। नेक्स्ट अगर आप देखो color blindness, color blindness पे मैंने एक छोटा सा वन शॉर्ट है, वन शॉट नहीं शॉर्ट है, 4 से 5 मिनट का, वो आप देखोगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। बट यहाँ तो खैर हम color blindness की बात डिटेल में करने वाले हैं। देखिए जब हम color blindness की बात करते हैं तो बेसिकली हम ये देखते हैं कि color blindness एक सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है। color blindness कैसा डिसऑर्डर है? Colour blindness is sex linked disorder. अब अच्छा, सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर क्या होता है भाई, ये पता है किसी को? सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर का मतलब है ये सेक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है। किस पर प्रेजेंट है ये? सेक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है। तो जब ये सेक्स क्रोमोसोम पर, देखो गोचा गाची हो गई यहाँ पे, इसको हटा दो। जब ये सेक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होगा तो हमारे पास सेक्स क्रोमोसोम मेल्स में एक्स एक्स है, सॉरी फीमेल्स में एक्स एक्स है और मेल्स में क्या है, एक्स वाई। तो ये जो, ये जो क्रो-, ये जो डिजीज का मतलब, बेसिकली कह सकते हो कि डिजीज वाला जो फैक्टर है वो एक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होता है। किस पे प्रेजेंट होता है? X chromosome. मोस्टली जो डिजीज होते हैं ना वो एक्स क्रोमोसोम पर ही प्रेजेंट होते हैं, वाई पर बहुत कम ही जो है डिजीज प्रेजेंट होते हैं, वाई लिंक्ड डिजीज बहुत कम होते हैं, मोस्टली एक्स लिंक्ड होते हैं। तो color blindness is a sex linked disorder जिसका जो क्रोमोसोम किस क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होगा, ये एक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होगा। किस क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होगा? एक्स क्रोमोसोम पे। color blindness का जो टॉपिक है इसी से सेम जो है हीमोफीलिया का टॉपिक है। तो color blindness आप अच्छे से समझ लोगे तो हीमोफीलिया वाला टॉपिक भी आपका कवर हो जाएगा। एक चीज और मैं बताती हूँ पहले आपको कि color blindness में होता क्या है। color blindness में जो पर्सन है ना वो रेड और ग्रीन कलर में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाता, यानी कि एप्पल और पत्ती उसको सेम लगेंगी, करेला जो है वो पत्ती एप्पल समझ के खा जाएगा या एप्पल को जो है करेला समझ के खा जाएगा, उसको समझ नहीं आएगा कि रेड कलर कौन सा है ग्रीन कलर कौन सा है। तो color blindness एक ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें हमारे रेड और ग्रीन कोन में बेसिकली आईज में डिफेक्ट होता है, जिसकी वजह से रेड और ग्रीन कलर में पर्सन डिस्टिंग्विश नहीं कर पाता। ये एक ऐसा डिजीज है जो सेक्स लिंक्ड है। सेक्स लिंक्ड का मतलब है हमारे सेक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है। सेक्स क्रोमोसोम के कौन से एक्स क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है, एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट है। तो इसमें बात ये आती है कि ये आठ परसेंट मेल में पाया जाता है और जीरो पॉइंट फोर परसेंट ये फीमेल्स में पाया जाता है। आठ परसेंट ये मेल्स में पाया जाता है, जीरो पॉइंट फोर परसेंट ये किसमें पाया जाता है, फीमेल्स में। ऐसा क्यों, आठ मेल्स में ज्यादा क्यों पाया जाता है? अभी आपने डोमिनेंट और रिसेसिव वाली बात पढ़ी, डोमिनेंट और रिसेसिव वाली बात पढ़ी ना अभी आपने, तो यहाँ पर फीमेल्स में कितने क्रोमोसोम होते हैं एक्स के, दो क्रोमोसोम होते हैं। तो जब फीमेल्स के दो क्रोमोसोम होंगे एक्स और एक्स, तो यहाँ पर दोनों को बेटा डिजीज होना चाहिए ना, दोनों एक्स क्रोमोसोम पर डिजीज प्रेजेंट होना चाहिए तभी खुद को शो कर पाएगा। अगर एक पर होगा तो क्या कैरेक्टर शो करेगा? नहीं। तो इसलिए फीमेल्स होमोजाइगस होती हैं, इसीलिए होमोगैमेटिक होती हैं, इसीलिए फीमेल्स में दोनों एक्स क्रोमोसोम को अफेक्ट होना पड़ेगा। वेयरएज मेल्स के केस में केवल एक एक्स क्रोमोसोम भी अगर अफेक्टेड है ना तो ये यहाँ पे डोमिनेट कर देगा वाई वाले को, वाई को क्या कर देगा, डोमिनेट कर देगा। तो इसलिए मेल्स में ये डिजीज ज्यादा देखने को मिलता है और फीमेल्स में ये डिजीज कम देखने को मिलता है, क्योंकि फीमेल्स में दोनों एक्स क्रोमोसोम को अफेक्ट होना पड़ता है और मेल्स में अगर एक एक्स क्रोमोसोम भी अफेक्टेड है तो इससे काम चल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर कुछ केस आते हैं। देखो यहाँ पर ये बोला जाता है criss cross, criss cross method होता है यहाँ पर। क्रिस क्रॉस क्यों होता है कि पेरेंट्स से जो भी ये, मतलब, बीमारी है वो डॉटर में जाएगी, पेरेंट्स से ही डॉटर में जाएगी, फादर से ही डॉटर में जाएगी और मदर से ही सन में जाएगी। इसको एग्जाम्पल तुम कैसे कह सकते हो, देखो तो अब एक बार हम डॉटर का फॉर्मेशन डॉटर बना के देखते हैं, एक बार सन बना के देखते हैं। जब हम यहाँ पे डॉटर का फॉर्मेशन करेंगे, यहाँ लिख दे रही हूँ मैं बगल में डॉटर, ठीक है, केस वन ले रहे हैं जिसमें ऑफस्प्रिंग के case of as a offspring daughter बनी, ठीक। तो एक हमने एक्स लिया, सपोज करो ये एक्स लिंक color blindness वाला है और इधर से भी एक्स आया, तो क्या ये जो बच्ची या है या जो ऑफस्प्रिंग है, क्या इस ये जो डॉटर है इनकी, क्या ये कलर ब्लाइंड हो गई? नहीं, कलर ब्लाइंड नहीं है। क्यों? कलर ब्लाइंड तो तभी होगी ना जब दोनों एक्स अफेक्टेड होंगे। कलर ब्लाइंड नहीं है लेकिन ये इस बीमारी की कैरियर जरूर हो गई है। क्या हो गई है? कैरियर। तो ये एक कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन, अगर जब हम सन बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं? सन। तो सन के केस में मदर से आया एक्स क्रोमोसोम, ठीक है, और फादर से आया कैसा क्रोमोसोम? Y chromosome. तो क्या फादर रिस्पॉन्सिबल है बेटे के color blindness में? फादर है नहीं, क्योंकि फादर तो एक्स दे ही नहीं सकता। फादर क्या देगा? फादर वाई देगा। फादर किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है? फादर केवल और केवल डॉटर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कैसे? सपोज करो एक आया यहाँ से कलर ब्लाइंड मदर से, अगर फादर भी कलर ब्लाइंड होता तो ये बच्ची कैसी हो जाती? कलर ब्लाइंड हो जाती। तो बेसिकली कहा जाता है कि फादर से कैरेक्टर्स डॉटर में जाते हैं और मदर से जो कैरेक्टर्स हैं ये किसमें जा रहे हैं, सन में। इसीलिए कहा जाता है ना अक्सर कि बेटियाँ पापा को पढ़ी हैं और बेटे मम्मी को पढ़े हैं, तो ये साइंटिफिक क्यों है, क्योंकि क्रिस क्रॉस मेथड चलता है। तो ये color blindness था। color blindness का एक बार आप वो वाला लेक्चर देख ले, वो वाला वीडियो है छोटा सा, मुश्किल से शायद छह से सात मिनट का है, आप उसको देखोगे तो उसमें कई केसेस भी हैं, वो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। नेक्स्ट आता है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया में बेसिकली हीमोफीलिया भी एक ऐसा ही डिसऑर्डर है, अ, color blindness से अलग है। इसमें जो है क्लॉटिंग फैक्टर जो होता है, क्लॉटिंग फैक्टर में अफेक्टेड होता है, जिसकी वजह से अगर आपको एक सिंगल कट भी लग जाएगा तो ब्लड में क्लॉटिंग नहीं होगी। तो ये हीमोफीलिया है। इसमें भी ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है हीमोफीलिया का, तो ये सेम color blindness की तरफ होता है, ये भी एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है, ठीक है। रेसेसिव है लेकिन दोनों, डोमिनेंट नहीं है, रेसेसिव है, रेसेसिव डिसऑर्डर है, X sex linked recessive disorder. Next आता है Y linked inheritance. Y linked का मतलब है अभी तक जो डिजीज पढ़ रहे थे वो किस पे प्रेजेंट था, एक्स पर प्रेजेंट था। अब जो डिजीज पढ़ेंगे वो किस पे प्रेजेंट होगा, वाई पे। तो बेसिकली जो मेल्स होते हैं ना उनमें वाई मतलब वाई पे, अ, क्या नाम है प्रेजेंट होगा अगर क्रोमोसोम, तो मेल्स अफेक्टेड होंगे। और इसमें बेसिकली वेब्ड टोज देखने को मिलता है। वेब्ड टोज का मतलब है कि जैसे आप देखोगे ना, अ, तो जो, अ, पैरों की जो उंगलियाँ होती हैं वो ऐसे चिपकी हुई होती हैं, तो ऐसा डिजीज देखने को इसमें मिलता है। Webbed toes. Y link disease basically आपके सिलेबस में बहुत ही कम है, और जो मेन आपको पढ़ना है वो एक्स लिंक पढ़ना है। तो इस चैप्टर में हमने आज क्या-क्या कवर करा, हम लोग एक बार उसका रिवीजन कर लेते हैं क्विक। ओके, सबसे पहले हमने Genetics के बारे में पढ़ा। Genetic is the study of inheritance. Genetics क्या है बेसिकली, इनहेरिटेंस की स्टडी। इनहेरिटेंस क्या है, जब कैरेक्टर्स एक पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर हो रहे हैं। उसके बाद हमने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म पढ़े, ट्रेट यानी कि कैरेक्टर, जीन यानी कि सीक्वेंस है, हाइब्रिड यानी कि दो अलग लोगों की मिक्सिंग करा रहे हैं तो उससे क्या बन रहा है, हाइब्रिड। डोमिनेंट जो खुद को शो करे, रिसेसिव जो खुद को शो नहीं करे। नेक्स्ट जीनोटाइप। जीनोटाइप का मतलब क्या है, उसका नेचर कैसा है, उसका स्वभाव मुझे बताओ। फिनोटाइप मुझे इस सबसे कोई मतलब नहीं। एलील यानी कि टी और टी अगर प्रेजेंट है तो ये एक दूसरे में आपस के भाई भाई नहीं है, एक दूसरे के क्या है, एलील है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है होमोजाइगस, सेम, हेटेरोजाइगस अलग। और आगे देखोगे हेमीजाइगस क्या है, जैसे कि मेल्स में हो गया तो ये कौन सी कंडीशन हो गई, यानी कि एक ही कॉपी प्रेजेंट है तो ये हेमीजाइगस कंडीशन है। मोनोहाइब्रिड एक कैरेक्टर को लेके चलोगे, डाईहाइब्रिड दो कैरेक्टर को लेके चलोगे। फिर होमोगैमेटिक सेम, हेटेरोगैमेटिक अलग। Mutation sudden change, variation, sexual reproduction shows variation. हम एकदम कार्बन कॉपी थोड़ी है अपने पेरेंट्स की। डाईहाइब्रिड की थोड़ी सी बात यहाँ पे कर दी, इसका अलग से स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आप कंफ्यूज ना हो। मेंडल जी की बात करें, ग्रेगोर जॉन मेंडल ने पी प्लांट पर एक्सपेरिमेंट करा, इसी से मोनोहाइब्रिड और डाईहाइब्रिड का ही कह सकते हो कि अब मोनोहाइब्रिड और डाईहाइब्रिड का नाम हमें, हमें पता चला कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस क्या है, डाईहाइब्रिड क्रॉस क्या है। फादर ऑफ Genetics है ये।
नेक्स्ट देखोगे तो मेंडल ने गार्डन पी प्लांट पर एक्सपेरिमेंट करा, उसके बाद ये इमेसिकुले क्रॉस ब्रीडिंग कराने के लिए इन्होंने एंथर ही हटा दिया। कहा एंथर रही ना एंथर रहेगा ना सेल्फ पॉलिनेशन होगा। तो जब एंथर हटा दिया गया तो यहाँ पर आप क्या कह सकते हो, this process is called as emasculation. इसको क्या बोला गया इन्होंने, इमेसिकुलेशन बोला, यानी कि removal of anther is called as emasculation. साथ यहाँ पर इन्होंने कैरेक्टर्स की बात करी, plant height, flower position, flower colour, pod shape, pod colour, seed shape, seed colour. Dominant क्या है, tall, dwarf, axial, terminal, purple, white, inflated, constricted, green, yellow, round, wrinkled, yellow, green. यानी कि ट्रेट एक है, उसके एक्सप्रेशंस कितने हैं, दो। कैसे समझ पा रहे हो ट्रेट और एक्सप्रेशन मेरे बोलते ही, क्यों? क्योंकि हमने पहले ही डिफिकल्ट वर्ड सबसे पहले ही समझ लिए हैं। नेक्स्ट है कि पी प्लांट को इन्होंने क्यों चुना, तारीफ करी है थोड़ी सी पी प्लांट की, बता दिया है आपको हमने। लॉस के बारे में बात आती है, तीन लॉ होते हैं, law of dominance, law of independent assortment और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। सेग्रीगेशन माने अलग होना, इंडिपेंडेंट माने आजाद है एक दूसरे से, फिफ्टी परसेंट फिफ्टी फिफ्टी का मामला है। नेक्स्ट देखो, ये लॉ की यहाँ पे बात की गई है। हीमोफाइलिया क्या है, ColourBlindness क्या है, सेक्स लिंक डिसऑर्डर है। सेक्स लिंक डिसऑर्डर कैसे है, color blindness sex link disorder है, जिसके बारे में क्या है, एक्सेस क्रोमोसोम। इसमें एक चीज मैं और एक बार आपको बता देती हूँ, हीमोफीलिया है लेकिन ये दोनों के लिए सेम ही कंडीशन है। सपोज करो केस वन यहाँ पर ले लो, केस वन यहाँ पर आपने एक केस लिया मदर का और इधर आपने क्या लिया फादर, ठीक है। तो मदर जो है ये कैसी है, कैरियर है, कैसी है, कैरियर, यानी कि ये इनका खुद का विजन सही है लेकिन ये बीमारी की कैरियर है। और फादर क्या है, नॉर्मल। एक कंडीशन क्या लिया, मदर को कैरियर ले लो, फादर को नॉर्मल ले लो। एक बार बनाओ डॉटर और एक बार बनाना सन। जब डॉटर बनाओगे तो 50% चांसेस है कि ये वाला एक्स क्रोमोसोम आ जाए बीमारी वाला, और 50% चांसेस है ये आ जाए, तो हम नॉर्मल क्रोमोसोम लेंगे, ठीक है। और इधर भी क्या लेंगे, नॉर्मल क्रोमोसोम लेंगे। तो ये जो डॉटर है, डी से समझ जाना डॉटर है, डॉटर कैसी हो गई, नॉर्मल, डॉटर कैसी हो गई, नॉर्मल। लेकिन एक केस और आया कि हमने बीमारी वाला एक्स क्रोमोसोम लिया अफेक्टेड, और इधर हमने कौन सा लिया, नॉर्मल। तो अब जो डॉटर थी वो कैसी हो गई, कैरियर। डॉटर कैसी हो गई, कैरियर। और केवल डॉटर ही कैरियर हो सकती है, सन कैरियर नहीं हो सकते, क्योंकि वो तो कलर ब्लाइंड हो जाएँगे, एक एक्स से उनका काम चल जाएगा। अब यहाँ पर अगर सिमिलर अगर हम सन बनाए तो यहाँ पर अफेक्टेड और ये इधर, तो सन कैसा हो गया, कलर ब्लाइंड। क्या ये कैरियर हुआ, नहीं, ये हो गया कलर ब्लाइंड। और अगर हमने नॉर्मल ले लिया और ये ले लिया तो ये कैसा हो गया, 50% चांस है कि ये नॉर्मल। तो यहाँ पे 50% चांस है कि बेटी कैरियर होगी, 50% चांस है बेटी नॉर्मल होगी, 50% चांस है कि सन कैसा होगा, कलर ब्लाइंड, 50% चांस है कि सन कैसा होगा, नॉर्मल। अब एक कंडीशन और देख लो यहाँ पे कि मदर को तुम, मदर को फिर कैरियर ले लो और अब की बार फादर को भी कलर ब्लाइंड ले लो, फादर को भी क्या ले लो, कलर ब्लाइंड ले लो। इस कंडीशन में जब देखोगे तो एक कंडीशन बनेगी कि नॉर्मल एक्स आए और एक कंडीशन बनेगी कि अफेक्टेड आए। तो इस केस में भी जो डॉटर है वो क्या हो गई, कैरियर हो गई, ठीक। एक कंडीशन आएगी कि इधर से अफेक्टेड एक्स आए और इधर से क्या आए, इसमें भी क्या हो जाएगा, हाँ एक कंडीशन होगी कि इधर से भी, अ, अफेक्टेड है और इधर से भी अफेक्टेड है, तो अब जो बेटी होगी ये कलर ब्लाइंड होगी। तो बेटियाँ कलर ब्लाइंड यानी कि डॉटर कलर ब्लाइंड कब हो सकती हैं, जब फादर कलर ब्लाइंड हो। तो इससे ये प्रूव हो रहा है ना कि डॉटर तभी कलर ब्लाइंड होगी जब फादर कलर ब्लाइंड है। सन बनाने का केस देखोगे तो इधर से एक एक्स लिया और इधर से वाई लिया, तो सन ये कैसा है, नॉर्मल है। और अगर इधर से आपने अफेक्टेड ले लिया और इधर से क्या आया वाई, तो अब सन कैसा है, कलर ब्लाइंड। तो सन का जो ColourBlindness है ना बेसिकली वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो मदर पर डिपेंड कर रहा है, वो फादर पर डिपेंड नहीं कर रहा, क्योंकि फादर तो एक्स देगा ही नहीं और ये डिजीज एक्स क्रोमोसोम पर है। लेकिन जो डॉटर्स है उनका जो ये डिजीज है वो किस पर डिपेंड कर रहा है, वो फादर पर डिपेंड कर रहा है। तो, तो बेसिकली हम यहाँ से ये बताना चाह रहे थे कि ये जो मेथड है ये कैसा मेथड है, ये क्रिस क्रॉस मेथड है। क्रिस क्रॉस कैसे, मदर में क्या आया, मदर से क्या लिया, एक्स एक्स क्रोमोसोम। एक बार मदर क्या हुई, कैरियर है, फादर कैसा है, नॉर्मल है। जब मदर कैरियर है फादर नॉर्मल है, तो जो डॉटर है 50% चांस है कि डॉटर नॉर्मल होगी, 50% चांस है कि डॉटर कैसी हो जाएँगी, कैरियर। इधर आओगे, इधर देखोगे कि जो सन है वो कलर ब्लाइंड है, 50% चांस है कि ये कलर ब्लाइंड होंगे, 50% चांस है ये कैसे होंगे, नॉर्मल। एक और जब हमने केस 2 लिया, यहाँ पे केस 2 लिख लेना, जब हमने केस 2 लिया तो हमने ये देखा कि जो मदर है वो कैरियर है, मदर कैसी है, कैरियर, फादर कैसे हैं, कलर ब्लाइंड। तो जब मदर कैरियर है फादर कलर ब्लाइंड है, तो 50% चांस है कि जो डॉटर है वो कलर ब्लाइंड होगी और 50% चांस है कि डॉटर कैसी होगी, कैरियर। यहाँ पर डॉटर नॉर्मल नहीं होगी, क्यों, क्योंकि फादर भी कलर ब्लाइंड है और मदर भी जो है कैरियर है, तो डॉटर कैसी हो जाएगी, अगर मान लो इधर से नॉर्मल एक्स चला गया तो उधर से जो है अफेक्टेड आ जाएगा, तो डॉटर कैरियर होगी ही होगी, नॉर्मल हो ही नहीं सकती। और अगर सन बनेगा तो क्या होगा, सन 50% चांस है कि नॉर्मल हो सकता है, 50% चांस है कि जो सन है वो कैसा हो सकता है, कलर ब्लाइंड। तो यहाँ से ये जो आपने ये कॉन्सेप्ट समझाया ना ColourBlindness के लिए, यही सेम तरीके से हीमोफीलिया में भी होता है। उसमें भी जो ये वो हीमोफीलिया भी एक्स लिंक्ड यानी कि एक्स क्रोमोसोम पर ही डिजीज प्रेजेंट होता है। तो <clears throat> जैसा ट्रांसफर इसमें हो रहा है सीक्वेंस, वही सेम ट्रांसफर का सीक्वेंस इसमें भी है। तो यहाँ से ब्लीडर्स डिजीज क्यों बोलते हैं इसको, ब्लीडर्स डिजीज इसलिए बोलते हैं क्योंकि अगर ब्लड एक बार हाथ में कट लगाना तो खून नहीं रुकेगा, यानी कि ब्लड क्लॉट नहीं हो पाएगा। तो जो क्लॉटिंग फैक्टर है हमारा बॉडी में ब्लड का, बेसिकली वो क्या हो जाता है, अफेक्टेड हो जाता है। सर्कुलेटरी सिस्टम अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको क्लॉटिंग फैक्टर पता होगा, fibrinogen protein is present which basically responsible for the clotting of blood. Blood clotting factor में यहाँ पे क्या होता है, डिफेक्ट होता है, जिसकी वजह से ये डिजीज आपको होती है। और वाई लिंक डिसीज के बारे में हमें थोड़ी बहुत चीजें पता होनी चाहिए कि हाँ वाई पे जो है वेब टोज और कुछ कुछ चीजें हो जाती हैं। तो ये जो Genetics था आपका बेसिकली ये पूरा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब आप इस टॉपिक को क्या कर सकते हो, यहाँ से पीडीएफ इसका आप डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में जाके, और इसको आप पूरा अगर रिवाइज कर लोगे विथ नोट्स, आपका ये चैप्टर क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। किसी को कोई डाउट है तो वो कमेंट करके क्लियर कर सकता है। Thank you so much everyone, thank you so much for joining, thank you, bye bye, take care.